हेलो, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे उत्तराखंड की कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपकी आने वाले एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट हैं। ठीक है दोस्तों, तो शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, किस स्थान को सुदर्शन क्षेत्र भी कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है दोस्तों सुदर्शन क्षेत्र? तो देवप्रयाग को। ठीक है, इसके साथ साथ दोस्तों देवप्रयाग को इंद्रप्रयाग भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इंद्रप्रयाग। ठीक है, और दोस्तों अगर ये पूछा जाए कि देवप्रयाग किन नदियों के संगम पे है, तो अलकनंदा और भागीरथी के। ठीक है, अलकनंदा को बहू और भागीरथी को सास कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, इसके साथ साथ दोस्तों देवप्रयाग पांच प्रयागों में से एक प्रयाग भी है। ठीक है, जो कि सबसे दक्षिण में स्थित है। तो क्वेश्चन बन सकता है दोस्तों कि सबसे दक्षिण में स्थित प्रयाग कौन सा है? तो सबसे दक्षिण में प्रयाग कौन सा है दोस्तों? तो देवप्रयाग है। ठीक है, इसके साथ साथ दोस्तों देवप्रयाग गिरधांचल और दशरांचल पर्वतों के मध्य घिरा हुआ है। ठीक है दोस्तों, इसके साथ साथ दोस्तों देवप्रयाग में एक प्रसिद्ध शंकर गुफा, शंकर गुफा भी कहाँ है? तो देवप्रयाग में है। ठीक है, इसके साथ साथ दोस्तों देवप्रयाग में एक प्रसिद्ध मंदिर रघुनाथ मंदिर स्थित है, जो कि भगवान राम का मंदिर है। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों रघुनाथ मंदिर किस शैली में बना है? तो द्रविड़ शैली में बना है। ठीक है, और रघुनाथ मंदिर का निर्माण किसने किया था दोस्तों? तो शंकराचार्य जी ने इसका निर्माण किया था। और पुनरुद्धार किसने किया इस मंदिर, मंदिर का? तो दौलतराम सिंधिया जी ने किया था। ठीक है, ठीक है दोस्तों, तो अब और ऑप्शन देखते हैं दोस्तों, जैसे उत्तरकाशी। तो उत्तरकाशी का प्राचीन नाम क्या है दोस्तों? बाड़ाहाट। क्या है? बाड़ाहाट। ठीक है, और दोस्तों उत्तरकाशी में कई मंदिर स्थित है, जैसे परशुराम मंदिर, ठीक है, और गंगोत्री, यमुनोत्री, ये सब कहाँ है? उत्तरकाशी में है। ठीक है, इसके इसके बाद देखते हैं दोस्तों रुद्रप्रयाग। तो रुद्रप्रयाग का प्राचीन नाम क्या है दोस्तों? तो पुनाड़। ठीक है, पुनाड़ रुद्रप्रयाग का प्राचीन नाम है। ठीक है, और दोस्तों रुद्रप्रयाग में जैसे तुंगनाथ मंदिर, ठीक है, अगस्त मुनि और केदारनाथ, ये सब कहाँ है? रुद्रप्रयाग में है। ठीक है दोस्तों, और इसके बाद है दोस्तों कर्णप्रयाग। तो कर्णप्रयाग किस नदियों के संगम पे है सबसे पहले? तो अलकनंदा और पिंडर नदी के संगम पे है। ठीक है दोस्तों, और कर्णप्रयाग में दोस्तों एक प्रसिद्ध मंदिर उमा देवी मंदिर, उमा देवी मंदिर, ये भी कहाँ है? तो कर्णप्रयाग में है। ठीक है दोस्तों, अब बढ़ते हैं आगे। हमारा दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, सोम का भांडा स्थल कहाँ है? तो सोम का भांडा स्थल कहाँ है दोस्तों? पौड़ी में। ठीक है, और पौड़ी में किस जगह है दोस्तों? तो देवलगढ़ में। ठीक है, देवलगढ़ जो श्रीनगर से कुछ ही दूरी पे स्थित है। ठीक है, ठीक है दोस्तों, और इसके साथ साथ दोस्तों जो सोम का भांडा है ना, ये प्राचीन समय में राजाओं की राजधानी भी रहा है। ठीक है, सोम का भांडा स्थल। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शीतला खेत स्थल कहाँ है? तो शीतला खेत स्थल कहाँ है दोस्तों? अल्मोड़ा में है। ठीक है, ठीक है दोस्तों, अब जानते हैं थोड़े इसके बारे में। तो शीतला शीतला खेत स्थल दोस्तों रानीखेत और अल्मोड़ा के मध्य में स्थित है। ठीक है, और दोस्तों इस शीतला खेत के नज़दीक ही एक प्रसिद्ध स्याही देवी मंदिर स्थित है। कौन सा मंदिर? स्याही देवी मंदिर स्थित है। ठीक है, इसके साथ साथ दोस्तों शीतला खेत से कुछ ही दूरी पर हमारे राज्य के एकमात्र भारत रत्न प्राप्तकर्ता गोविंद बल्लभ पंत जी का जन्म स्थल भी है, जो कि खूंट गांव यहाँ से थोड़ी दूरी पे स्थित है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गर्जिया मंदिर कहाँ है? तो गर्जिया मंदिर कहाँ है दोस्तों? तो नैनीताल में। ठीक है, ठीक है दोस्तों, और अगर ये पूछा जाए कि किस नदी के मध्य में है, तो कोसी नदी के। ठीक है, और दोस्तों गर्जिया देवी के मंदिर के नज़दीक ही सीतावनी स्थल है। कौन सा स्थल? सीतावनी स्थल भी कहाँ है? गर्जिया देवी मंदिर के नज़दीक है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामशिला मंदिर कहाँ है? तो रामशिला मंदिर कहाँ है दोस्तों? तो अल्मोड़ा में है। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों जब चंद वंश का शासन था कुमाऊं में, तो उस समय इस स्थान को क्या कहा जाता था दोस्तों? तो मल्ला महल कहा जाता था। ठीक है, क्या कहा जाता था? मल्ला महल। ठीक है दोस्तों, और रामशिला मंदिर का निर्माण किसने किया था दोस्तों? तो रूपचंद ने किया था, जो चंदवंश का शासक था। ठीक है, रूपचंद। ठीक है, और कब किया था दोस्तों? तो 1588 में किया था, 1588 में। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you so much.